दोस्तों, अगर आप numerology सीखना चाहते हैं,
अगर आप Palmistry सीखना चाहते हैं, यदि आप कुंडली सीखना चाहते
यदि आप Vastu सीखना चाहते हैं,
दोस्तों इसके हर एक सेक्शन में 60-60 वीडियो मिलेंगे। दोस्तों, किन्नरों से भी मिलता है खुशियों का खजाना, कैसे ये आप इस वीडियो में जान लें। दोस्तों, यह बात आप जानते हैं कि किन्नरों को दान करने से बहुत अच्छा फायदा मिलता है, लेकिन कैसे और कब करने से अच्छा फायदा मिलता है? आपका बुध ग्रह यानी कि कमजोर है तो आपको बहुत अच्छा फायदा मिलेगा। सिर्फ करना क्या है वो हम आपको बताते हैं। दोस्तों, अगर आपको रास्ते में सुबह को अगर किन्नर मिल जाए तो इससे बहुत अच्छा, यानी कि माना जाता है कि इससे आपका जहाँ पे जिस मनोकामना को लेकर आप जा रहे हैं वो पूर्ण हो जाएगा, सिर्फ किन्नर को मिलने से ही। दूसरी बात है कि अगर आपको कोई किन्नर आपसे कुछ मांगता है तो सबसे पहले आप उसे कुछ ना कुछ पैसा जरूर दें और उससे जो आप पैसा दिए हैं उससे नहीं, उससे 1 रुपया या 2 रुपया मांग लें। उसे आप अपने पर्स या आप अपने घर के तिजोरी में रखें, इससे बहुत अच्छा लाभ मिलता है। इससे माना जाता है कि आपके घर की यानी कि घर में जो पैसे की बढ़ोतरी है वो होना शुरू हो जाता है। अब हम बात करते हैं दूसरों ची-, दूसरे चीज़ की। तो अगर आप बुधवार को हरा कपड़ा, सिंदूर या लाल चूड़ी अगर किसी किन्नर को दान करते हैं तो इससे आपका बुध ग्रह बहुत अच्छा होता है। दोस्तों, अगर आप कंसल्टेंसी के क्षेत्र में हैं, कम्युनिकेशन के क्षेत्र में हैं या आप एजुकेशन के क्षेत्र में काम करते हैं या बिजनेस करते हैं तो बुध का बहुत अच्छा माना जाना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर आपका बुध आपके कुंडली में सही नहीं होगा तो ये बिजनेस में आप अच्छे तरह से काम नहीं कर सकते हैं, क्योंकि बुध जो होता है वो कम्युनिकेशन का कारक होता है और अगर आपका बुध सही है तो आपकी बुद्धि बहुत अच्छे ढंग से काम करेगा, सही चीज़ पर काम करेगा। तो इससे आपको बचने के लिए, बुध ग्रह को अच्छा करने के लिए आप बुधवार को किन्नर को हरा रंग का दान जरूर करें, इससे आपको बहुत अच्छा फायदा मिलेगा और लाभ भी मिलेगा। दोस्तों, एक दिन है यानी कि वो आषाढ़ की अष्टमी, यानी कि आषाढ़ ऐसे आ, पूरे साल में 4 नवरात्रि होती है।
कल भी एक नवरात्रि शुरू हो रहा है, लेकिन हम आषाढ़ की नवरात्रि की बात करते हैं जो अक्टूबर में होता है। अगर उसके अष्टमी या सप्तमी तिथि को अगर किन्नर को आप पैसा दान करते हैं तो दोस्तों एक बात माना जाता है कि ये आपको पूरे साल पैसे की तंगी नहीं होने देता है। और ये पैसा कभी भी आप कागज़ के पैसे को डोनेट नहीं करें, आप उन्हें सिक्का यानी कि एक रुपये, दो रुपये, दस रुपये तक का सिक्का आप डोनेट कर सकते हैं। दोस्तों हम मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में। एक चीज़ हम आपको ज़रूर बता देते हैं कि अगर आपको किन्नर मिलता है तो कभी भी उसके साथ और शब्द भाषा का प्रयोग ना करें, उससे मजाक ना करें। हो सकता है अगर वो मजाक के मूड में है तो वो आपसे हंस के कुछ भी कह दे, लेकिन अगर वो गुस्से में अगर कुछ कर दिया तो इसका निगेटिव रिजल्ट मिलता है। दोस्तों एक अघोरी जितना आपको निगेटिव चीज़ कर सकता है उससे ज़्यादा सिर्फ किन्नर के सिर्फ एक वचन में होता है, तो इसलिए इस चीज़ से आप बचें। वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब चैनल को कर लें। हम मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में। धन्यवाद।